बिग बॉस 15 में अपने पार्टिसिपेशन पर बोले मोसीन, सोशल मीडिया पोस्ट के जरिये तोड़ी चुप्पी इंस्टाग्राम स्टोरी पोस्ट करकर बताई क्या है पूरी खबर की सच्चाई एक्टर मोसीन खान को किसी भी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है ये रिष्टा क्या कहलाता है में कार्टिक गोईन का गकिरदार निभा कर मोसीन ने करोडो लोगों को अपना फैन बना लिया है और इसी फैन फॉलोईंग को देखते हुए पिक बॉस 15 के मेकर्स ने मोसीन खान को सोका हिस्सा बनने के लिए अप्रोच किया है पिछले कई दिनों से मीडिया में ऐसी खबरे है कि मोसीन खान आक्टूबर में ये रिष्टा क्या कहलाता है को अलविदा कह देंगे जिसके बाद वो बिग बॉस 15 का हिस्सा बनेंगे लेकिन अब इस खबर पर मोसीन खान ने अपनी चुपी तोड़ी है और अपने सोशल मीडिया पोस के जरिये इस खबर को डिनाई किया है मोसीन ने अपनी पोस्ट में लिखा कि मेरे बिग पोस 15 के हिस्सा बनने की सारी खबरे गलत है यार मैं इसके लिए बहुत ही शर्मीला हूँ विशिंग एवरिवन आल दे बेस्ट एंड ब्लेस्ट वीकेंड इन्शा अल्ला वही बात करें ये रिष्टा क्या कहलाता है कि तो खबरे ऐसी है कि जल्द ही मोसीन खान और शिवांगी जोशी इस शो को अलविदा कह देंगे जिसके बाद जनरेशन लीप के चलते शो में नए एक्टर्स की एंट्री होगी अब इस शो में आगे कार्तिक नाईरा और कार्तिक और सीरत के बच्चों की कहानी दिखाई जाएगी वैल क्या रियक्शन है आपका इस पूरी खबर पर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में और टेलिविजन की ऐसी ही सारी लेटिस्ट खबरों के लिए चैनल सब्सक्राइब करना न भूले